Hello friends, welcome to GKSTUDY. तो himachal pradesh में जो कोरोना कर्फ्यू है उसको 26 मई तक के लिए बढ़ा दिया गया है। आप सभी को पता ही होगा कि आज जो है वो himachal pradesh मंत्रिमंडल की बैठक थी जिसमें ये फैसला लेना था कि कोरोना कर्फ्यू को बढ़ाया जाए कि नहीं बढ़ाया जाए। तो 26 मई की सुबह 6 बजे तक जो है वो आपका कोरोना कर्फ्यू बढ़ा दिया गया है। अब इसमें आपको क्या-क्या सुविधाएं मिलेगी, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, उसके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। तो देखिए, पहले जो है वो 7 मई से लेकर 17 मई तक जो है वो कोरोना कर्फ्यू लगाया गया था और उसमें जो है वो आपके ट्रांसपोर्ट वगैरह सब कुछ बंद था, यानी कि पब्लिकल व्हीकल भी और आपकी जो बसेस वगैरह थी वो भी, और साथ में जो शॉप्स वगैरह थी वो भी सारी बंद रखी गई थी। ठीक है, तो जो पहले बंदिशें थी वही सेम जो है वो अब रहने वाली है, यानी कि दुकानें वगैरह बंद रहेंगी, ठीक है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगा, बसेस वगैरह बंद रहेगी, ताकि कोरोना को केसेस को जो है वो कंट्रोल किया जाए। तो ये फैसला जो है वो आज की मंत्रिमंडल की बैठक में लिया गया है। ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुआ है, बस कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो आपका उसको ध्यान में रखते हुए जो है वो आपकी जो आपकी हार्डवेयर की दुकानें होती है उसको हफ्ते में 2 दिन मंगलवार और शुक्रवार को खोलने का फैसला लिया गया है, ताकि कंस्ट्रक्शन का वर्क जो है, अ, मतलब कि उसको थोड़ा, अ, बूस्टअप मिल सके। बाकी जो भी बंदिशें पहले थी, दुकान 3 घंटे खुलती थी सुबह, जिसका भी जिले का जो भी टाइमिंग थी उसी के अकॉर्डिंग खुलेगी, बाकी कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं। बस कंस्ट्र-, आपकी जो हार्डवेयर की दुकानें हैं वो मंगलवार को और शुक्रवार को खोलने का निर्णय लिया गया है। बाकी 26 मई सुबह तक जो है वो ये आपके कोरोना कर्फ्यू ऐसा ही रहेगा, अ, चलता रहेगा। और बाकी अगर कोई भी डिसीजन और आता है तो उसके बारे में भी ज़रूर आपसे शेयर किया जाएगा, बट फिलहाल के लिए जो बंदिशें पहले लगाई गई थी वही बंदिशें जो हैं वो अब लगी रहेंगी। तो आपका इस बारे में क्या विचार है, कितना आप इस डिसीजन से सहमत हो, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अ, मेरा काम था आप तक news को पहुंचाना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching. बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।